राम राम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे chennal Raj pharmacy में। दोस्तों आज की वीडियो हम बात करेंगे medrol 4mg tablet के बारे में। यह एक स्टेरॉइड दवा है जो कि अनेक प्रकार की प्रॉब्लम में यूज किया जाता है। दोस्तों आज हम बात करेंगे इसे कब और कैसे किन किन समस्या में यूज किया जा सकता है, इसके कंटेंट के बारे में, इसके डोज के बारे में, इस दवा के लेकर सावधानियों के बारे में और सबसे जरूरी बात इस दवा के लेकर साइड इफेक्ट के बारे में अच्छी तरह से जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इसकी कंटेंट के बारे में। तो इसमें जो है methylprednisolone जो है चार एम जी होता है। यह methylprednisolone जो है आपको दो एम जी में, चार एम जी में, आठ एम जी में और सोलह एम जी में भी मिल जाएगी। डॉक्टर जो है आपकी कंडीशन के हिसाब से दवा की डोज को कम या ज़्यादा लेने की सलाह देते हैं। इसकी मार्केट प्राइस को देखेंगे तो यह आपको जो है बावन रुपये उनसठ पैसे की किसी भी रजिस्टर्ड फार्मेसी पर मिल जाएगी आसानी से, और इसे phzer कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। और हाँ दोस्तों, इस दवा को लेने से पहले एक बार एक्सपायरी जरूर चेक कर लें, क्योंकि अगर आप एक्सपायरी दवा का सेवन करते हैं तो आपको जो प्रॉब्लम हो सकती है। अब इसके यूज की बात करें तो इसे जो है स्किन से रिलेटेड, यानी स्किन पर जो है रेडनेस हो गया है या फिर स्किन पर खुजली हो रहा है, फफोले हो गए हैं, छाले निकल गए हैं, तो उन सबको ठीक करने के लिए इसका यूज किया जाता है। और मसूड़ों में होने वाले सूजन को ठीक करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर किसी व्यक्ति के हड्डियों में दर्द है, ज्वाइंट में सूजन हो गया हड्डियों के, तो उसको भी ठीक करने के लिए, कम करने के लिए इसका यूज किया जाता है। और इस टैबलेट का यूज जो है अगर किसी को Allargy रिएक्शन हो गया है तो उसको भी ठीक करने के लिए यूज किया जाता है। अगर Allargy रिएक्शन की वजह से फेफड़ों या फिर श्वास नली में कोई समस्या हो गई या फिर बार बार आपको खांसी आ रहा है, लंबे समय तक अस्थमा की समस्या है, तो उसको भी ठीक करने के लिए आप इसका यूज कर सकते हैं। यहाँ तक कि दोस्तों अगर आपको जो है सीजनल Allargy रिएक्शन है उसके कारण अगर आपको सर्दी जुकाम हो गया है या फिर नाक बहता रहता है हमेशा, तो उस सब समस्या को भी ठीक करने के लिए आप इस टैबलेट का यूज कर सकते हैं। अगर आपको लंग से जुड़ी प्रॉब्लम है, टीबी है यानी ट्यूबरकुलोसिस की समस्या है, तो उसको भी ठीक करने के लिए उसका इसका इस्तेमाल किया जाता है। उन सब में भी इसका बहुत ही अच्छा वर्क देखा गया है। और अगर आपके पाचन तंत्र में कोई समस्या यानी डाइजेस्टिव सिस्टम में लाइनिंग आ गया है, सूजन हो गया है, उसकी वजह से व्यक्ति को उल्टी हो रहा है, उल्टी के साथ साथ ब्लड निकल रहा है, खून निकल रहा है, तो उस कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों इस दवा को डॉक्टर जो है कभी-कभी ब्लड कैंसर को भी ठीक करने के लिए यूज करने की सलाह देते हैं। और हाँ, अगर किसी के सर पे बाल नहीं है, गंजापन है, तो ये उस कंडीशन में भी यूज किया जाता है। इस दवा को और भी कई प्रकार की समस्या को ठीक करने के लिए यूज किया जाता है। ये तो रही इसके यूज के बारे में। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस दवा को किन किन लोगों को नहीं लेना चाहिए। अगर किसी को फंगल इन्फेक्शन हो गया है वो लोग इसका सेवन नहीं कर सकते हैं, या फिर किसी को हाइपर सेंसिटिविटी है तब पर भी इसका यूज नहीं करा जाता है। इसकी डोज की बात करें तो इस दवा को लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से सलाह जरूर लें, क्योंकि डॉक्टर जो है आपके एज, वेट, हेल्थ कंडीशन के अकॉर्डिंग दवा की डोज को डिसाइड करते हैं। और इसके नॉर्मली डोज की बात करें तो आपको हम बता दें, इसे आप जो दिन में एक बार से लेकर चार बार तक यूज कर सकते हैं, तीन तीन घंटे के गैप पर। भोजन करने के पहले या फिर भोजन करने के बाद आप इसका सेवन कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इस दवा के लेकर सावधानियों के बारे में। तो अगर जिस व्यक्ति को चिकन पॉक्स की समस्या है या फिर हार्ट या फिर लीवर की कोई गंभीर समस्या है, डायबिटीज की समस्या है, तो वो लोग इसका सेवन बिना डॉक्टर के सलाह पर ना करें। और इसे जो है गर्भवती महिला या फिर स्तन का पान करा रही महिला को भी यूज कराने से पहले डॉक्टर सलाह जरूर ले, अन्यथा इसका यूज ना करवाएं।
और अब सबसे ज़रूरी बात इस दवा के लेकर साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो इसका जो है कुछ खास साइड इफेक्ट नहीं होता है, फिर भी यह यह एक एलोपैथिक दवा है यानी अंग्रेजी दवा है, तो इसका जो है कुछ लोगों में निम्न साइड इफेक्ट देखने को मिल सकता है, जैसे उल्टी होना, फिर आंखों से कम दिखना, धुंधला दिखना, खूनी वाला उल्टी होना, या फिर सर्दी कब्ज की समस्या, सीने में दर्द होना, यूरिन डार्क निकलना यानी पेशाब जो है गाढ़ा होना, या फिर हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है, आपके शरीर में कमजोरी की समस्या देखने को मिलती है, या फिर अन्य कोई प्रॉब्लम अगर आपको दिख रहा है इस टैबलेट के सेवन से, तो आप जो तुरंत इस टैबलेट का यूज करना बंद कर दें और अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। ये रही हमारी medrol 4mg tablet की संपूर्ण जानकारी। I hope आपको हमारी जानकारी थोड़ी बहुत अच्छी लगी या फिर हमारी वीडियो थोड़ी बहुत जानकारी मिली हो तो आप जो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि हमारी दवा की नई नई वीडियो रोजाना आती है तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और हाँ दोस्तों, अगर आपको इस दवा को लेकर कोई डाउट रह गया या फिर किसी अन्य दवा की जानकारी चाहिए, जैसे एलोपैथिक हो गया या फिर आयुर्वेदिक हो गया या फिर वेटनरी हो गया यानी जानवरों की, तो आप जो उस दवा का नाम कमेंट कर सकते हैं, हम उस दवा की पूरी जानकारी देने की कोशिश करेंगे। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले दिन अगले दवा के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।